नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क के खास कार्यक्रम चाय पर समीक्षा में आप सभी का स्वागत है। इस सप्ताह दिल्ली विधानसभा चुनाव प्रचार के आखिरी दौर में सभी पार्टियों ने अपने तरकश से हर तरह के तीर निकालकर एक दूसरे पर निशाना साधा। यह चौंकाने वाला रहा कि दिल्ली में 15 साल राज कर चुकी कांग्रेस के आला नेता प्रचार खत्म होने से मात्र ढाई दिन पहले चुनाव प्रचार करने के लिए उतरे। एक महीने पहले की बात करें तो आम आदमी पार्टी के लिए एकतरफा माने जा रहे इस चुनाव को भाजपा ने कांटे की टक्कर वाले चुनाव में परिवर्तित कर दिया। दूसरी ओर करोड़ों रामभक्तों का सपना उस समय साकार हो गया जब इस सप्ताह मोदी सरकार ने अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के लिए ट्रस्ट के गठन की घोषणा कर दी। हालांकि ट्रस्ट में जिन लोगों को सदस्य नहीं बनाया गया है वह विरोध कर रहे हैं, लेकिन राम मंदिर निर्माण का मार्ग प्रशस्त हो चुका है और मस्जिद निर्माण के लिए भूमि सौंपे जाने का भी ऐलान कर दिया गया है। संसद में इस सप्ताह राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर विभिन्न सदस्यों ने अपने विचार रखे और प्रधानमंत्री के जोरदार भाषण के बाद धन्यवाद प्रस्ताव पारित कर दिया गया। इस सप्ताह आम बजट को लेकर भी चर्चा रही, लेकिन देश भर की नजर दिल्ली विधानसभा चुनाव पर लगी हुई है, क्योंकि इसके परिणाम आगे की राजनीतिक दशा और दिशा भी तय करेंगे। आइए करते हैं इस सप्ताह की राजनीतिक घटनाओं का विश्लेषण और जानते हैं इस पर जनता की राय।
तो दिल्ली विधानसभा चुनाव के लिए मतदान जारी है और नतीजे 11 तारीख को आएंगे, लेकिन चुनाव प्रचार के दौरान जो कटुता देखी गई, जो बहसा बहसी देखी गई, वो अपने आप में ये बताने के लिए काफी है कि किस तरीके से दिल्ली विधानसभा चुनाव दो दलों के बीच एक सम्मान की लड़ाई बन गई है। सर, कैसे देख रहे हैं पिछले चुनाव प्रचार को?
जी, सम्मान की लड़ाई भी थी ये और दूसरे का सम्मान नहीं करने की होड़ भी थी।
हम्म। बिल्कुल।
अब आप देखिए कि जो चुनाव प्रचार जो हुआ, खासतौर पर अगर हम पिछले पंद्रह दिनों में जो कुछ हुआ दिल्ली की राजनीति में, उसका अगर विश्लेषण करें तो पाएंगे कि कोई पीछे नहीं रहा एक दूसरे को आपत्तिजनक बयान देने में, एक दूसरे के लिए आपत्तिजनक बयान देने में की बात हो, चाहे एक दूसरे की कमियां गिनाने की बात हो, और कमियां भी बड़ी शालीनता भरे शब्दों में गिनाई जा सकती हैं, लेकिन जिन शब्दों का प्रयोग किया गया कोई पीछे नहीं रहा।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
मैं बार बार कह रहा हूँ, चाहे बीजेपी रही, चाहे कांग्रेस रही, चाहे आम आदमी पार्टी रही, और बीजेपी के तो नेताओं पर सर्वाधिक चुनाव आयोग ने कार्रवाई भी करी।
हम्म। हम्म।
उनको आपने देखा होगा कि एक केंद्रीय मंत्री सहित कुछ दो तीन सांसदों पर चुनाव आयोग ने रोक भी लगाई उनके प्रचार करने पर, लेकिन उसके बावजूद वो दूसरे मंच उन्होंने तलाश ली कि किस तरीके से हमें सामने वाले को घेरना है।
बिल्कुल।
इन सब चीज़ों से बचा जा सकता था। देश की राजधानी पर पूरे देश की निगाहें रहती हैं।
हम्म।
देश की राजधानी में जो भी कुछ होता है उसका फ़र्क अन्य राज्यों पर भी पड़ता है। इसका हम उदाहरण के तौर पर देख सकते हैं कि घर में जिस तरह से माता पिता के व्यवहार से जो बच्चे भी शिक्षा लेते हैं, दिल्ली की राजनीति में क्या हो रहा है इसका असर दूसरे राज्यों की राजनीति पर भी पड़ेगा।
हम्म।
हम जिस तरह से यहाँ पर एक दूसरे को गरिया रहे हैं, एक दूसरे के खिलाफ अनर्गल बयानबाजी कर रहे हैं, अन्य राज्यों में ऐसी परिपाटी देखने को मिलती है, लेकिन शायद बढ़ सकती है कि जब दिल्ली में ऐसा होता है तो हम क्यों नहीं करेंगे, वो अपने बचाव में देखना, आप दिल्ली के तर्क देंगे, दिल्ली के उदाहरण देंगे, तो इन सब चीज़ों से बचा जा सकता था।
हम्म। हम्म।
दिल्ली की जो चुनाव प्रचार की जब शुरुआत हुई थी तो बात स्थानीय मुद्दों की हो रही थी, विकास की हो रही थी, लेकिन चुनाव प्रचार का जैसे जैसे दिन आगे बढ़ता गया, चुनाव प्रचार का समय खत्म होने का जो समय था वो निकट आता गया, तब तब हम देखा कि जो स्थानीय मुद्दे थे, विकास के मुद्दे थे, तो गायब हो गए थे।
हम्म। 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 बिल्कुल।
जो शाहीन बाग हो, आतंकवाद हो, पाकिस्तान हो, राष्ट्रवाद हो, ये सब मुद्दे हावी हो गए थे।
हम्म।
और देखिए, जो जनता को राजनीतिक दल कैसे घुमाते हैं, बात चाहे बीजेपी की हो, बात चाहे कांग्रेस की हो, चाहे बात आम आदमी पार्टी की हो, इन सबने ठीक है, अगर कोई एक दल कुछ विषय उठा रहा है तो आप तो उठाइए स्थानीय मुद्दे, आप तो उठाइए जो विकास के मुद्दे, लेकिन सब फिर उसी होड़ में लग जाते हैं कि ठीक है, जब आपने कुछ चुनाव से चुनाव के अहम मुद्दों से ध्यान भटकाने के लिए ऐसी बात कर दी तो हम भी उसी होड़ में पड़ जाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
सब उसी होड़ में पड़ गए। जो असल मुद्दे थे, पर्यावरण से जुड़े मुद्दे थे, दिल्ली के पानी जो जल प्रदूषण से संबंधित मुद्दे थे, या जो दिल्ली की शिक्षा व्यवस्था को कैसे दुरुस्त बनाया जाए, अस्पतालों की स्थिति को कैसे सुधारा जाए, या जो दिल्ली में जो रोजगार की व्यवस्था को कैसे और सही ढंग से आगे बढ़ाया जाए, तो ये सब ऐसे विषय थे जिन पर दिल्ली निर्भर करती है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
दिल्ली में आप देखिए यमुना का जो हाल है आज, बहुत बड़े बड़े वादे किए गए थे लेकिन कुछ नहीं हुआ।
हम्म।
ऐसे ही अगर आप सार्वजनिक परिवहन की बात करेंगे तो दिल्ली मेट्रो को छोड़, डीटीसी का हालत ख़राब है।
डीटीसी का हालत खराब है।
दिल्ली मेट्रो को अगर नहीं हो नहीं होती तो आज दिल्ली की परिवहन व्यवस्था कैसी होती।
हम्म।
हमें ये सब चीज़ें देखनी चाहिए। और आप देखेंगे तो पाएंगे कि पिछले चार पाँच सालों में जो दिल्ली में वायु प्रदूषण की स्थिति खराब हुई है, दिल्ली ने, ठीक है, पहले भी ऐसा होता था कि दिल्ली में जो प्रदूषण था बहुत था, क्योंकि उस समय अगर हम बात कर रहे हैं नब्बे के दशक की, तो दिल्ली में उस समय प्रदूषण बहुत ज़्यादा होता था क्योंकि पेट्रोल से ही सारा कुछ वाहन चलते थे, डीजल वाहन या पेट्रोल वाहन होते थे, और इसकी वजह से दिल्ली सर्वाधिक प्रदूषित शहरों में शामिल था।
हम्म। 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 बिल्कुल।
लेकिन शीला दीक्षित ने आकर जो सीएनजी, बहुत मुश्किलात हुई थी उस समय, पूर्णतया जो सार्वजनिक परिवहन है उसको सीएनजी में परिवर्तित करने में बहुत हाहाकार मच गया था, क्योंकि सीएनजी के पंप उतने थे नहीं, और जब बसें सारी डीजल की हटा के आप सीएनजी में ला रहे थे तो बहुत मुश्किल हुई थी लोगों को, लेकिन सरकार का एक दृढ़ निश्चय था, सरकार ने करके दिखाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
और दिल्ली एकमात्र ऐसा शहर हो गई थी, पहला ऐसा शहर हो गए थे दुनिया का जिसका जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वो पूर्णतया सीएनजी पर आधारित था।
बिल्कुल।
हालत बहुत सुधर गई थी। लेकिन आप देखिए पिछले चार पाँच सालों में क्या काम हुआ है। पिछले चार पाँच सालों में अक्टूबर नवंबर का महीना आते ही हर दिल्ली वासी की धड़कन बढ़ जाती है कि और जो बेचारे अस्थमा के मरीज होते हैं, जो बच्चे होते हैं, बुजुर्ग होते हैं, उनको उनकी परेशानियां बढ़ जाती हैं कि वो सांस कैसे लेंगे।
हम्म। ये सबसे बड़ी समस्या है। हम्म।
सांस व्यक्ति के जीने के लिए लेना ज़रूरी है, लेकिन दिल्ली में हालत ऐसे हो जाते हैं कि आप सांस ले रहे हैं यानी कि आप मौत को और निकट ला रहे हैं, ऐसी स्थिति हो जाती है।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये दिल्ली का असल मुद्दा होना चाहिए था।
हम्म।
हम इसके लिए कितने बदनाम हो गए हैं। दिल्ली की जो ट्रैफिक व्यवस्था है, अभी आप देखिए जो विश्व के दस ऐसे शहरों की सूची आई है जिसमें कि जो ट्रैफिक व्यवस्था जहां बदहाल है उसमें भारत के चार शहर हैं जिसमें दिल्ली भी एक है।
हम्म।
तो ये ट्रैफिक व्यवस्था कैसे सुधारा जाए, कैसे फ्लाईओवरों का जाल बढ़ाया जाए, ये सब मुद्दे होने चाहिए थे, लेकिन वो मुद्दे नहीं हैं। तो जाहिर सी बात है कि एक बहुत बड़ी खामी है हमारी ये चुनावी तंत्र की।
बिल्कुल।
लेकिन दिल्ली क्योंकि एक बहुत छोटा सा राज्य है, पूर्ण राज्य भी नहीं है, छोटा सा राज्य है, तो यहाँ पर जो लोग हैं दो दिन में लास्ट के दो दिन में तीन दिन में जो माहौल बनता है उसके आधार पर वोट करते हैं।
हम्म। हम्म।
मुझे लगता है कि स्थानीय मुद्दे पीछे छूट चुके हैं।
बिल्कुल।
इस समय जो मुद्दा है राष्ट्रवाद का मुद्दा है, शाहीन बाग मुद्दा है, या जो कुछ ऐसा तबका भी है। हमने भी दिल्ली में पिछले पंद्रह बीस दिन में काफ़ी दिल्ली के विभिन्न इलाकों में गए, हमारी टीमें गई, हमने देखा कि किस तरीके से जो निचला तबका है वो अभी भी ये बात मान रहा है कि उसका जो बिजली का बिल माफ़ हुआ है, पानी का बिल माफ़ हुआ है, उसके आधार पर वो केजरीवाल को वोट करने जा रहा है।
हम्म। हम्म।
वहीं बीजेपी ने भी एक तरफा चुनाव जो नजर आ रहा था दिल्ली का, उसको कांटे की टक्कर वाले चुनाव में परिवर्तित करने में बहुत मेहनत की है और नतीजे चौंकाने वाले होंगे।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। लेकिन सर आपने फ्री बिजली की बात की, आ, हमारी एक दर्शक है जो कल मिले भी थी, उन्होंने अपने घर का बिजली बिल दिखाया और कहा कि आ, जो हमारा घर का बिजली बिल है वो 200 यूनिट भी नहीं जाता है, लेकिन फिर भी हमसे बिजली बिल लिया जाता है और बाकायदा वो प्रूफ के साथ हम अपने कार्यक्रम के आखिर में वो दिखाएंगे भी।
जी। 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 जी।
लेकिन सर सवाल ये उठता है कि अमित शाह के सामने ये कहते हैं कि अब ये दिल्ली का चुनाव दो विचारधाराओं की लड़ाई है, तो कहीं ना कहीं एक पक्ष जो ऐसा है जो ये कहता है कि हमने फ्री में बिजली दिया, पानी दिया, आगे भी देंगे, और एक पक्ष ये कहता है कि हिंदुत्व, शाहीन बाग, पाकिस्तान, आतंकवाद, तो कहीं ना कहीं विषयांतर कौन कर रहा है दिल्ली के चुनाव को?
जी। देखिए, जो मुझे लगता है कि कुछ हद तक इसमें सत्ताधारी पार्टी आम आदमी पार्टी का भी रोल नजर आ रहा है।
हम्म।
जैसा कि आपने बिजली की बात बिल की बात की, ऐसे और भी उदाहरण सामने आए हैं, जैसे कोई ठेले वाला है उसका पाँच हज़ार रुपये बिल आ गया, जबकि उसको वो बता रहा था कि हमारे पास तो उस घर में संसाधन नहीं, ना टीवी ना फ्रिज है, तो बिजली 200 यूनिट तक भी नहीं पहुंचती, लेकिन पाँच हज़ार तक का बिल आ गया।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
ऐसे और भी उदाहरण बीजेपी भी लेकर आई है, कांग्रेस भी सामने लेकर आई है।
हम्म।
खैर राजनीतिक दलों का काम ही होता है ये चुनाव में एक दूसरे की कमियां उजागर करना।
बिल्कुल।
लेकिन जैसा कि आप कह रहे हैं कि जो ये जो मुद्दे विचारधारा के अब आ गए हैं सामने, तो इसके लिए आप देखिए कि अगर आपने पिछले कुछ चुनावों का इतिहास उठाकर देखेंगे तो आप बीजेपी को जिस मुद्दे पर अटैक करते हैं, जो उसकी कमजोरी सामने लाते हैं, वो उसी को अपनी ताकत बना लेती है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
आपने शाहीन बाग में, और कौन नहीं जानता कि अमानतुल्लाह खान के शह पर ये सब हुआ, सीए के विरोध में बहुत सारी दिल्ली पुलिस ने भी खुलासे किए हैं कि किस तरीके से पाँच दिसंबर से इस की रचना हो गई थी, कि इसकी योजना बन गई थी कि पाँच दिसंबर से ही कि हम सीए जब आ जाएगा, पास हो जाएगा तो हम धरने पर बैठेंगे, और धरने पर बैठे हैं।
हम्म हम्म हम्म
जो लोग महिलाओं को आगे रखकर, बच्चों को आगे रखकर इस तरह के धरना प्रायोजित कर रहे हैं, वो क्या करना चाहते हैं, उनकी योजनाएं क्या हैं, वो तो खैर वही जाने।
हम्म
लेकिन जिस तरह से आम लोगों को परेशानी हो रही है, इसको देखते हुए एक आम लोगों का जो गुस्सा उस विरोध के प्रदर्शन विरोध प्रदर्शन से उपज रहा था, उसको देखते हुए और इस मुद्दे पर जो एक धर्म की राजनीति करने की कोशिश की गई, बीजेपी ने उसको तुरंत लपका और एक राष्ट्रवाद का मुद्दा और एक शाहीन बाग को इस तरीके से पेश किया कि वहाँ पर और पेश करने के पीछे कुछ तथ्य भी थे, क्योंकि ऐसे बहुत सारे वहाँ पर लोग आए जो कि भाषण दे रहे थे, देश को उसमें देश को तोड़ने की बू आ रही थी।
हम्म हम्म हम्म
आप देखिए शर्जील इमाम ने क्या कहा, ऐसे ही बहुत सारे लोग आए जहाँ जिनकी बातों से, जिनके उद्बोधनों से ऐसा लगा कि वो इस्लामिक राष्ट्र की अवधारणा अपने मन में पाले हुए हैं, वो चाहते हैं कि इस्लाम की सर्वोच्चता हो इस देश में, ऐसे मंसूबे लेकर वो लोग वहाँ पहुँचे।
हम्म बिल्कुल। हम्म
तो इसको इन्हीं तथ्यों को आधार बनाकर बीजेपी ने एक राष्ट्रवाद का मुद्दा सामने रखा। आप देखिए कि अमित शाह की जितनी भी रैलियां हुई, जेपी नड्डा की जितनी भी रैलियां हुई, रोड शो हुए, सब में शाहीन बाग का मुद्दा उठाया गया।
हम्म हम्म
प्रधानमंत्री की जो रैली हुई, प्रधानमंत्री ने भी कहा कि ये जो शाहीन बाग का मुद्दा था ये कोई संयोग नहीं है, ये एक प्रयोग है।
हम्म हम्म
और इसका आ, मुझे लगता है कि इस चुनाव पर, दिल्ली विधानसभा चुनाव पर शाहीन बाग का एक बहुत बड़ा रोल रहेगा, एक बड़ा असर रहेगा इस चुनाव में।
बिल्कुल बिल्कुल।
और जो मतदाता हैं, मेरे को लगता है कि हमने भी बहुत सारे विषयों पे बात, लोगों से बातचीत करी है।
हम्म
इस समय धार्मिक आधार पर बहुत सारे लोग बटे हुए नजर आ रहे हैं।
बिल्कुल।
ध्रुवीकरण के जो प्रयास एक नहीं दोनों तरफ से किए गए थे वो हो चुका है।
लेकिन क्या Ram Mandir Trust का घोषणा इसी का एक हिस्सा है?
देखिए, Ram Mandir Trust की घोषणा को जो लोग चुनाव से जुड़ रहे हैं उनको ये बात ध्यान रखना चाहिए कि माननीय उच्चतम न्यायालय ने भारत की सरकार को निर्देश दिया था कि आप तीन महीने में 9 नवंबर 2019 को जब ये निर्णय आया था तो साफ कहा था उच्चतम न्यायालय कि तीन महीने में एक ट्रस्ट का गठन कर ये राम मंदिर निर्माण का कार्य का जो जिम्मा है उसको सौंपा जाना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस का जो घोषणा है संसद में की, और जब संसद में की तो अगर वो नहीं करते तो मात्र चार दिन बचे थे जब तक कि इस इस घोषणा को करना चाहिए था उनको।
हम्म हम्म
और देखिए, राजनीतिक जो लाभ हानि को देखते हुए ही राजनीतिक पार्टियां फैसला लेती हैं।
हम्म
ठीक है, ग्यारह बारह तारीख तक का समय था सरकार के पास, लेकिन सरकार को लगा कि ये अगर हम अभी करते हैं तो शायद हो सकता है इसका लाभ हो। सरकार की ये मंशा थी लाभ लेने की या नहीं थी, सरकार ही जाने।
हम्म
लेकिन इसमें उच्चतम न्यायालय के निर्देश से सरकार बंधी हुई थी कि आपको इतने तीन महीने के अंदर अंदर फैसला लेना है, वो सरकार ने लिया है।
बिल्कुल।
जो बोर्ड का गठन हुआ है और बोर्ड में जो लोग शामिल किए गए हैं उनके ऊपर जिम्मेवारी है कि अब जो एक करोड़ों हिंदुओं की, राम भक्तों की जो आस्था है भव्य राम मंदिर को देख लेकर उसको वो अमली जामा पहनाएं, जल्दी से जल्दी करें।
बिल्कुल।
और जो लोग शामिल किए गए हैं उनके अगर बैकग्राउंड को देखें तो निश्चित ही एक बहुत अच्छा बोर्ड बनाया गया है और पारदर्शिता के साथ ये शायद पूरा का पूरा कार्य निर्विघ्न संपन्न होगा।
हम्म। बिल्कुल। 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 तो दिल्ली चुनाव और Ram Mandir Trust के गठन पर आखिर जनता की राय क्या है, देखिए। है। दिल्ली में चुनाव हो रहे हैं और दिल्ली में आखिर जनता क्या सोचती है जानते हैं। दिल्ली में आखिर कौन जीत रहा है?
भारतीय जनता पार्टी की जीत होगी। इसमें विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी की टीम आएगी और ये पूरे बहुमत से जीतेगी। इसमें किसी से समझौता करने का जो आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। हो सकता है कि रिकॉर्ड भी टूट जाए केजरीवाल का, कोई बड़ी बात नहीं है।
आपको क्या लगता
सर देखिए, मैं तो दो लाइन सुनाना चाहता हूँ केजरीवाल जी के लिए कि ना दे इल्ज़ाम इस दौर में दरिया की मौजों को, ना दे इल्ज़ाम इस दौर में दरिया की मौज यानी मोदी लहर, ना दे इल्ज़ाम इस दौर में दरिया की मौजों को, डुबाएंगे वही कश्ती तेरी, अमानतुल्लाह खान और इमरान हुसैन जो तेरे मेहरबान होंगे।
है? बिल्कुल। देखिए, आप आप कहीं ना कहीं हिंदुत्व की तरफ ले जा रहे हैं कि केजरीवाल कह रहे हैं कि वो काम पे चुनाव जीतेंगे और आप हिंदुत्व के, क्या एक मुद्दा है, काम मुद्दा या हिंदुत्व मुद्दा है इस चुनाव में?
सर देखिए, देश का जो युवा है वो ये जान रहा है कि सिर्फ जो मुद्दे की बात होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
एक व्यक्ति दोनों आपस में एक दूसरे को आरोप लगा रहे हैं। एक ये कह रहा वो बिठाया हुआ है, एक वो कह रहा शाहीन बाग में वो बिठाया हुआ है। दोनों आपस में मुद्दे को डाइवर्ट कर रहे हैं।
अरे मैं कहाँ जाऊँ, फैला तो
मोदी साहब, अमित शाह हो, चाहे ये कहीं भी जाते हैं तो कहीं भी मुद्दे पे बात नहीं करते हैं, सिर्फ ये शाहीन बाग पे ही बात करते हैं कि यहाँ आठ तारीख को बटन दबाओ करंट वहाँ फैलेगा।
बिल्कुल।
योगी साहब आते हैं तो कहते हैं वहाँ बिरयानी बट रही है। भैया तुम यहाँ दिल्ली में जो है उनके जरूरतमंदों की चीज़ बिरयानी सबको खानी, सबको अच्छा लगता है, है ना।
बिल्कुल। जरूरतों पर ध्यान देना है, यही दिल्ली के लोग भी चाहते हैं। आप किस तरीके से, आपकी क्या शिकायत?
सर मेरा नाम इंदिरा अग्रवाल है, मैं रोहिणी सेक्टर तेरह रहती हूँ। मेरा ये कहना है कि केजरीवाल ने पाँच साल सिर्फ झूठ की राजनीति की और दिल्ली की जनता को बेवकूफ़ बनाया, इसके अलावा कुछ नहीं किया। ये मेरे पास बिजली, सर ये मेरा बिजली का बिल, बिल है, करंट है बिल ये।
आप ये पर्ची किस चीज की लेकर आई
इसमें आप देखो तैंतीस यूनिट आया हुआ है और एक सौ सत्तर रुपये नीचे लिखे हुए हैं जो इन्होंने लगा के दिए हुए हैं। और केजरीवाल की सरकार का कहना है कि ये दिल्ली में दो सौ यूनिट फ्री दे रहे हैं। तैंतीस यूनिट में इन्होंने बिल मांगा हुआ है। इसके अलावा आप नीचे देखोगे जनवरी का जो बिल है उसमें सिर्फ बारह यूनिट है। बारह यूनिट में इन्होंने तीस रुपये मांगे हुए हैं नीचे यहाँ पर। उससे पहले इन्होंने डेढ़ सौ रुपये मांगे थे जो मैं पे कर चुकी हूँ, तो दो बार मैं पे कर चुकी हूँ।
बिल्कुल।
अब मैंने ये पे नहीं किया है कि जब दो सौ यूनिट पे बिल फ्री है तो मुझसे बार बार ये बिल लगा के क्यों मांग रहे हैं।
लेकिन लेकिन लेकिन
सेकंड, पानी का मेरा ये कहना है, पानी के बारे में भी कि दिल्ली में पानी नहीं आता, ये सारी जनता को पता है, दिल्ली की जनता को हफ्ते हफ्ते पानी नहीं आता और जो आता है वो इतना गंदा आता है। मैं अपना पर्सनल बता रही हूँ कि मैं छः महीने के अंदर पाँच बार पीले के कारण एडमिट हो चुकी हूँ। जब मैं हमने डॉक्टर से पूछा कि कंटिन्यूसली क्यों बीमार होके हॉस्पिटल में एडमिट हो रहे हैं जयपुर गोल्डन में, तो उन्होंने बोला मेरे ना बीपी की प्रॉब्लम है ना शुगर के, भगवान की दया से कोई बीमारी नहीं है, तो बार बार किस वजह से एडमिट हो रहे हैं? तो उन्होंने कहा कि गंदा पानी पीने की वजह से हो रहा है, जो आप ये दिल्ली का गंदा पानी पी रहे हो।
आप किस तरीके से?
मैं शायर और गीतकार हूँ और दिल्ली से हूँ, दिल्ली का निवासी हूँ मैं, राइट।
हाँ।
और बड़ा ही मैं बड़ा गम के अंदर हूँ, देख रहा हूँ कि क्या हालत हो गई। तो मैंने चार लाइनें लिखी हैं, देखिए। तो मेरी लाइनें देखिए। मेरी दिल्ली दिल है भारत का, मेरी दिल्ली दिल है भारत का, दिल को दुख, दिल को जकड़े दुख हजार हैं, दिल को जकड़े दुख हजार हैं, झाड़ू वाल दल के सभी नेता गद्दार लुटेरे और दागदार हैं। जो दद्दू अन्ना के नहीं हुए, जो दद्दू अन्ना के नहीं हुए, वो कैसे फिर दिल्ली के होंगे। दिल्ली का नया चेहरा जो पूछे, दिल्ली का नया चेहरा जो पूछे, वो शातिर बड़े मक्कार हैं। जय श्री राम। आगे देखिए, परिणाम करिश्माई होगा भसीन, परिणाम रिजल्ट, परिणाम करिश्माई होगा भसीन, आने वाली 11 फरवरी का। खिले कमलों से, खिले कमलों से महकेगी दिल्ली, यूं मुझको दिखते आसार हैं, दुख जुकड़े हजार हैं। जय श्री राम।
बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन जय श्री राम की भी बात हो रही है और इसी सप्ताह नरेंद्र मोदी सरकार ने जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आप तीन महीने के अंदर ट्रस्ट का गठन करिए, उसकी भी घोषणा कर दी है। कई राजनीतिक दलों ने आपत्ति भी जताई है कि आखिर चुनाव के समय ही ऐसा क्यों किया गया है। कैसे देख रहे हैं?
ऐसा है, राजनीतिक जो पक्ष है, कभी भी कोई भी नज़दीक कोई आता है, प्रोग्राम होता है, चाहे चाहे राम मंदिर का हो चाहे इसका हो, तो वो लोग यही कहते हैं जब चुनाव आते हैं तभी आप लोग इसका वो करते हैं प्रचार। मैं ये कहना चाहता हूँ, ये ये अब पूरा क्लियर हो चुका है, जितने भी हमारे धार्मिक लोग हैं, धार्मिक संत बंधु हैं, जितने भी देश के हैं, कि अब राम मंदिर भव्य मंदिर बनेगा, स्वयं मंदिर, उसका पूरा नक्शा बन गया और वो भी पास हो गया है, सब कुछ करने का।
बड़े बड़े फैसले हुए हैं तो सब कुछ होगा,
सर नौ तारीख से पहले तो करना ही था अनाउंस इसका ट्रस्ट का, तो वो अपने टाइम पे किया, इसमें कोई राजनीति का वो नहीं।
देखिए, मैं आपके माध्यम से जो केजरीवाल सरकार क्लेम करती है कि विकास पे बात की जाए, तो इनका जो घोषणा पत्र था 2015 में, क्यों नहीं उसके वर्सेस ये बताते कि हमने ये घोषणा की थी, ये डिलीवरी है। उदाहरण के तौर पे पाँच सौ नए, पाँच सौ नए स्कूल की स्थापना, एक भी नया खोला? पहली बात, रुकिए आप, 20 नए कॉलेज की स्थापना, एक भी नया खोला?
कुछ नहीं, नहीं खोला।
उसके बाद हजार मोहल्ला क्लिनिक की पर ईयर स्थापना, कितने हैं? अब अब मैं सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात जो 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 भाजपा के ऊपर आरोप लगता है कि ये हिंदू मुस्लिम करते हैं, मैं विकास के एक केस के ऊपर दिल्ली सरकार के द्वारा मस्जिदों में जो इमाम और उनके सहायक, मस्जिदों में जो इमाम है उसको अठारह हजार रुपए, सहायकों को सोलह हजार रुपए, ये ऑफिशियल डेटा है।
एक राजा का एक राजा का कर्तव्य है कि वो विकास में भी जो धर्म देखे। On the other hand Modi ji का नैरेटिव क्या है? सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। केंद्र सरकार की कोई भी एक ऐसी स्कीम नहीं है जिसमें आप ये फर्क कर पाए कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई को जा रहा है।